नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। आज बात करेंगे पाकिस्तान की और पाकिस्तान के साथ-साथ अपने जम्मू कश्मीर की भी। तो इधर फिर से बौखलाहट दिखाई दे रही है। कुछ-कुछ ऐसी घटनाएँ घट रही हैं जम्मू कश्मीर में जिनसे ये पता चलता है कि अभी इनका समूल नाश हुआ नहीं है, अभी भी ये घात लगा करके अपनी उपस्थिति दर्ज करा रहे हैं। इस पर आएंगे, लेकिन इससे पहले पाकिस्तान में इस समय जो कुछ घट रहा है वो एक नए संकेत दे रहा है। एक डेढ़ दर्जन के आसपास आतंकवादी या आतंकवादियों के सरगना जो भारत में भी किसी ना किसी आतंकवादी वारदात से जुड़े रहे हैं, उनका एक के बाद एक खात्मा ये क्या शो करता है? क्योंकि भारत या भारत का कोई एजेंट या भारत के द्वारा नियुक्त कोई ताकत तो ऐसा नहीं ही कर रही होगी। अगर ऐसा होता तो जितने लोग अब तक मारे गए हैं, जितने आतंकवादी या आतंकवादी सरगना मारे गए हैं, उनमें से किसी का तो अभी जो उनको खत्म करने वाला है वो पकड़ में आता एजेंसियों की। कोई उनका मर्डरर पकड़ा भी नहीं जा रहा है। यानी कुछ ऐसा हो रहा है जो बहुत सारे सवाल खड़े करता है। और अभी दाऊद इब्राहिम का जो किस्सा हुआ है, बताया गया कि उसको किसी ने पॉइजन दे दिया है, किसी ने कहा कि कोई जहर का इंजेक्शन दे दिया है, फिर बताया गया कि कराची के एक ऐसे अस्पताल में उसको ऊपर की बिल्डिंग पे रखा गया है जहां आम तौर पर केवल सैनिक अधिकारियों या सेना से जुड़े हुए जवानों वगैरह को ही उपचार दिया जाता है। तो ये सब है क्या? इस पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ बहुत ही खास मेहमान जुड़ रहे हैं और आप उनसे अपरिचित बिल्कुल नहीं हैं। टेरिटोरियल आर्मी के पूर्व चीफ, रक्षा सुरक्षा मामलों के जानकार, युद्ध सेवा मेडल से अलंकृत और वार सिचुएशन हो या काउंटर टेररिज्म, उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभा चुके, अमेरिका से काउंटर टेररिज्म की स्पेशल ट्रेनिंग लेने वाले major general retired A K Siwach sir जुड़ गए हैं। सिवाच सर, बहुत स्वागत है, नमस्कार।
नमस्कार चौधरी साहब।
सिवाच सर, पाकिस्तान में ये हो क्या रहा है? लोग समझना चाहते हैं कि एक के बाद एक वहाँ अलग-अलग क्षेत्रों में, अलग-अलग प्रांतों में टेररिस्ट निपट रहे हैं। टेररिस्ट को वहाँ से सिग्नल देने वाले, प्लांट करने वाले, कार्रवाइयाँ करने वाले निपट रहे हैं। और अभी तो दाऊद इब्राहिम का भी बहुत सुर्खियों में रहा है कि उनको जहर दे दिया गया और अस्पताल में भर्ती कराया गया। हालाँकि उसके बाद से उनकी खबरें लगभग नगण्य हैं, आ नहीं रही हैं। पर यह भी समझ में आ रहा है कि खबरों पर एक रणनीति के तहत पाबंदी लगाई गई होगी कि बहुत ज़्यादा ये चीज़ें ना फैलें। पर जो कुछ हो रहा है पाकिस्तान में, आपके विचार से ये हो क्या रहा है और कौन कर रहा है?
हाँ बिल्कुल, देखो मुझे लगता है चौधरी साहब सच्चाई ये है, आज पाकिस्तान को लगता है कि ये जो आतंकवादी जिन्होंने उन्हें पाला था, आज उसके लिए लायबिलिटी बन गई। एक तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स से इसको ग्रे लिस्ट पे डाला हुआ था, बड़ी मुश्किल से ये ग्रे लिस्ट पे निकला है और वो भी कहीं ना कहीं अमेरिका के सिफारिश से, क्योंकि इसने अमेरिका को बेच दी थी अल जवाहिरी को मारने के लिए, जो कि काबुल में था, वहीं से ड्रोन उड़े थे एक प्रकार बलूचिस्तान से।
जी।
तो सच्चाई ये है, आज इनके ऊपर सऊदी अरेबिया का भी प्रेशर है, अमेरिका का भी प्रेशर है, और ये जितने भी आतंकवादी इनके पास हैं, ये इनके लिए बहुत बड़ा सिरदर्द बन गए हैं और इनको ये खत्म करना चाहते हैं। और मुझे लगता है कि ये जो 18 के करीब एक साल के अंदर आतंकवादी मारे गए हैं, एक से बड़ा एक, वो जो है इन्होंने खुद इनकी आईएसआई ने इनको खत्म करा है। देखो ख्वाजा शहीद है जो कि सुंजवान के आर्मी कैंप के अंदर इन्वॉल्व था। उसके बाद आपका शहीद लतीफ है जो कि पठानकोट एयरफोर्स स्टेशन में था। उसके बाद आपका रियाफ अहमद है, उसको मारा गया टेररिस्ट एक्शन में था या रजौरी में। उसके साथ साथ बशीर अहमद पीर, सैयद खालिद जो कराची मारा, मिस्त्री जरूर, ये सारे के सारे जो आतंकवादी हैं ये एक के बाद एक मारे गए हैं। और वाकई सच्चाई है, इनको किसने मारा, क्यों मारा, ये कुछ नहीं पता चलता। और ना कोई पाकिस्तान की मीडिया कुछ इसके बाद में बोलती या पाकिस्तान की एडमिनिस्ट्रेशन को किसने मारा, इसकी कोई इन्वेस्टिगेशन हो, कोई ऐसी बात नहीं। तो ऐसा लगता है ये पाकिस्तान की मिली भगत है, पाकिस्तान की जो आईएसआई है वो ये कार्रवाई कर रही है और वो चाहती है कि वो एक प्रकार क्लीन एक्शन करें। और यही नहीं, खालिस्तान के जो भी टेररिस्ट हैं, परमजीत सिंह परमार, इसको लाहौर में मारा गया। तो ये मुझे लगता है ये एक नई स्ट्रेटेजी है। और अभी इसी के साथ अगर आप देखें दाऊद इब्राहिम, दाऊद इब्राहिम को सबको पता है कि कराची की एक हॉस्पिटल में इसको इलाज चल रहा था क्योंकि इसको पॉइजन कर दिया गया। अब ये पॉइजन किसने किया है वाकई कोई कह नहीं सकता। अब पाकिस्तान के लिए बड़ी विडंबना की बात है, वो कैसे बताएं ये हॉस्पिटल में है या अभी ये रहा नहीं। उसकी प्रॉब्लम यह है कि उन्होंने तो कभी माना ही नहीं कि जो दाऊद इब्राहिम उनके कराची में, जबकि भारत ने उसके ऊपर डोजियर भी दिया, उसकी लोकेशन भी दी, क्लिफ्टन टाउन जो कराची की कंटोनमेंट एरिया वहां पर रहता है ये, मगर पाकिस्तान ने इसको कभी नहीं माना। और मुझे लगता है दाऊद इब्राहिम जो कि एक बहुत बड़ा मास्टरमाइंड था और 1993 मुंबई ब्लास्ट का और एक प्रकार ड्रग माफिया का सबसे बड़ा लॉट जो गल्फ से पाकिस्तान और भारत में भेजता रहा था, आज वो भी एक प्रकार इनके लिए बहुत बड़ी लायबिलिटी बन गया। तो मुझे लगता है ये हाउस क्लीनिंग ऑपरेशन है। पाकिस्तान पाकिस्तान की जो आईएसआई वो गवर्नमेंट के कहने पे एक के बाद इनको खत्म कर रही है और ये सच्चाई है कि आज इनकी लायबिलिटी बन गए, इसीलिए कोई इन्वेस्टिगेशन। अब मुझे लगता है वो समय दूर नहीं, जो हाफिज शहीद है, जो लश्कर तोबा का कमांडर है और मसूद अजहर जैसे मोहम्मद का, सैयद सलाउद्दीन हिजबुल मुजाहिदीन का, इनका भी नंबर आएगा। और ये मुझे लगता है ज्यादा देर टाइम रहने वाला नहीं। और ये वाकई ऐसा लगता है कि ये पाकिस्तान की खुद की करनी है, क्योंकि कोई भी उसके ऊपर बातचीत नहीं हो रही, कोई उसके ऊपर ये नहीं कि इसको किसने मार दिया, इसकी कोई इन्वेस्टिगेशन हो, ऐसा कुछ नहीं है। चौधरी साहब।
सिवाच साहब, इधर पाकिस्तान के सेना प्रमुख अमेरिका के भी दौरे पर हैं और वहां पर वो ब्लिंटन से, ब्लिंकन से, जो दूसरे और उसके काउंटर पार्ट हैं उनसे, अलग-अलग लोगों से मिल रहे हैं। कहीं ऐसा तो नहीं है जो कुछ आप कह रहे हैं वो बिल्कुल सच हो, और चूंकि पाकिस्तान भुगत चुका है, एफएटीएफ की ग्रे सूची में रहा है, दुनिया भर से मदद मिलनी बंद हो चुकी है, यहाँ तक कि जो इनके खैर ख्वाह माने जाते हैं यानी चीन, सऊदी, यूएई, कुछ और जैसे तुर्की भी थी, मलेशिया की तरफ से भी कुछ इनको सपोर्ट वैसा मिलता था, फाइनेंशियली तो सपोर्ट नहीं मिलता था, पर कम से कम सऊदी से तो मिलता रहा इनको। और जो आपकी आप इशारा कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं सऊदी की तरफ से कोई प्रेशर रहा होगा कि भाई इस बीमारी से आप मुक्ति पाइए, नहीं तो बर्बाद हो जाओगे, कोई तुम्हारे साथ नहीं खड़ा होगा। यहाँ तक कि जो मुस्लिम देशों का संगठन है वो भी कभी-कभी तो इनके मन की कर देता है, वरना आम तौर पर इनके साथ खड़ा हुआ दिखाई नहीं देता है।
तो क्या अब पाकिस्तान में वाकई जो ये शरीफ बंधु हैं, नवाज शरीफ भी वापस लौट आए हैं, चुनाव की प्रक्रिया शुरू है वहां पर, जाहिर है इमरान खान जो है वो तो जेल में है और उसका तो अब कोई भविष्य है नहीं। मिलिट्री को भी ये समझ में आ गया है कि जो हमने सांप पाल रखे थे वो अब हमारे लिए ही खतरा बन गए हैं, देश के लिए खतरा बन गए हैं। तो इसलिए अब अमेरिका को भी ब्रीफ करने गए हैं पाकिस्तानी सेना प्रमुख कि हमने अब ये फैसला कर लिया है कि इनसे मुक्ति पाई जाए।
हाँ बिल्कुल, देखो ये सच्चाई है कि जो पाकिस्तान में, पाकिस्तान की जो फौज है उसका बहुत बड़ा जो महत्व है और ये सच्चाई है, ये तो सबको पता है, हर देश के पास आर्मी है, मगर पाकिस्तान की आर्मी के पास देश है। तो इसलिए जो पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं वो डी फैक्टो प्राइम मिनिस्टर का काम करते हैं कई बार। और जिस प्रकार से वो पहले सऊदी अरेबिया गए, यूएई गए, अभी अमेरिका की जो विजिट में है वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से भी मैंने एंटनी ब्लिंकन से, सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस से भी मैंने ऑस्टिन लॉयड से, वो फिर डिप्टी एनएसए से मिले। तो ये अगर आपको कि भाई जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उनका इससे क्या लेना देना, हमारा कोई चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तो ऐसे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और डिफेंस सेक्रेटरी से नहीं, वो अपने काउंटर पार्ट से मिलेगा चीफ से। मकसद ये है कि वो वो सारी कार्रवाई करते हैं जो कि एक मिनिस्टर करता है या प्राइम मिनिस्टर करता है। और ये सच्चाई है कि अमेरिका और पाकिस्तान के रिलेशन में बहुत खटास आ गई थी इमरान खान के टाइम में, और कहीं ना कहीं इमरान खान ने जो अमेरिका की तरफ उंगली भी उठाई थी कि उसकी इन्वॉल्वमेंट है उसको गिराने में उसकी गवर्नमेंट। तो सच्चाई यह है, एक तो वो रिलेशनशिप इंप्रूव करना चाहते हैं, दूसरा अमेरिका की तरफ से बहुत प्रेशर है कि आप टेररिज्म का साथ छोड़ें, क्योंकि हम अभी तक तो आईएसआई और सीआईए चाहे कुछ भी हो, अफगानिस्तान में इनका बहुत क्लोज था एसोसिएशन, स्पेशली जब रशियन थे, वो अभी भी है, मगर उन्होंने अब इसको साफ वार्न कर दिया है, आप अपने हाउस को क्लीन करें, आप टेररिस्ट जो पाले हुए हैं, आपने जो हिलेरी क्लिंटन ने 2013 में बताया था जब वो आई थी as a secretary of state Pakistan में कि अगर आप अपने कोर्टयार्ड में सांप पालेंगे तो एक दिन वो आपको डसेंगे। तो वो आतंकवाद जो इन्होंने पाला था, आज वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान के रूप में इनको डस रहा है। और ये जो आतंकवादी इन्होंने पाले हुए हैं भारत के लिए, ये इनके लिए सिरदर्द बन गए हैं, क्योंकि अब फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स इनको फिर ग्रे लिस्ट में डाल सकती है, फिर इनको कोई पैसा नहीं मिला, इकोनॉमिकली बहुत बुरी हालात है, चार पांच बिलियन डॉलर के करीब फोर पॉइंट फाइव बिलियन डॉलर इसकी फॉरेन रिजर्व है, ऊपर से 96 बिलियन डॉलर का कर्जा है, चार बिलियन डॉलर इनको हर साल चाहिए ओनली इंटरेस्ट पे करने के लिए, इन्वेस्टमेंट कोई आ नहीं रही, एक्सपोर्ट जो है वो नील हो गए, टेक्सटाइल इंडस्ट्री बंद हो गई इनकी जो टैक्स एक्सपोर्ट करती थी, इंपोर्ट बढ़ते जा रहे हैं, और इन्फ्लेशन जो है उनका 39% है, हाईएस्ट इन Asia and one of the highest in the world. आज उनका रुपी सतहत्तर परसेंट गिर गया एक साल के अंदर, तीन सौ रुपए बराबर है एक डॉलर के। तो ऐसी हालात हैं, इकोनॉमिक क्राइसिस, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, आतंकवाद बढ़ता जा रहा है। वहां से बलूचिस्तान से औरतें आ गई हैं सड़कों पे, वो आ रही हैं पाकिस्तान के इस्लामाबाद में, जो जाना चाहती हैं, उनके मिलना भी चाहती हैं, वो प्राइम मिनिस्टर से उनको मिलना नहीं देना चाहिए। क्यों? तो इसको सारे को मद्देनजर रखते हुए मुझे लगता है एक बहुत बड़ा प्रेशर है। और जो आर्मी चीफ है जनरल आसिम मुनीर, जो अमेरिका गए हैं तो कहीं ना कहीं इसी को ब्रीफ करने गए हैं और उनका बहुत बड़ा से है पाकिस्तान में। और मुझे लगता है वो भी चाहते हैं कि किसी तरीके से इस इकोनॉमिक क्राइसिस से बाहर निकला जाए, किसी तरीके से मदद ली जाए अमेरिका से, सऊदी से, यूएई से। और मदद अब वो देश तभी देंगे जब आप आतंकवाद का कहीं ना कहीं साथ छोड़े। अब ये जो सांप पाले हुए हैं ये कहीं ना कहीं पाकिस्तान ही खुद ही इनको खत्म करेगा। और ये जो 18 और से 20 से के करीब जो आतंकवादी एक के बाद एक मारे गए हैं लास्ट एक साल के अंदर, वो सारे सारे ये मुझे लगता है आईएसआई का ही काम है और वो धीरे धीरे अपना क्लीन अप एक्शन कर रहे हैं। चौधरी साहब।
और सिवाच साहब, जो बदलाव इधर जम्मू कश्मीर में किए हैं भारत सरकार ने, उसके बड़े सुखद परिणाम देखने को मिल रहे हैं और वो परिणाम जो है वो पाकिस्तान के कब्जे वाला जो कश्मीर का इलाका है वहाँ के लोग भी देख ही रहे हैं। वो पिछले काफ़ी समय से इधर जो विकास कार्य हो रहे हैं उनको देख कर के बहुत विचलित भी हैं, सड़कों पर भी हैं, प्रदर्शन भी कर रहे हैं। अब तो डिमांड करनी शुरू कर दी है कि बॉर्डर खोलिए, हम तो भारत के साथ मिलना चाहते हैं। तो एक नई समस्या पाकिस्तान के पाकिस्तान सरकार के सामने ये खड़ी हो गई है और इसलिए बौखलाहट में कभी-कभी अभी भी कुछ जो स्लीपर सेल हैं उनके उनको वो एक्टिवेट करते हैं और जिस तरह की घटना ये पुंछ में हुई है उस तरह की घटना करा देते हैं।
बिल्कुल हाँ बिल्कुल, देखो इसमें दो बातें हैं। ये सच्चाई है कि आर्टिकल 370 और 35 से एब्रोगेट होने के बाद जो कश्मीर घाटी के अंदर एक प्रकार से बहुत ज्यादा पीस और आपको डेवलपमेंट आई है। वहां पर ग्रास रूट लेवल पे डेमोक्रेसी आई है, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल और, और पंचायत इलेक्शन हुए हैं। उसके बाद आप देखें वहां पर टूरिज्म रिकॉर्ड टाइम आया है, इंडस्ट्री बहुत जोरों से आगे, हॉर्टिकल्चर और cottage industry, IIM medical college बन गए हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज जो बीस के करीब थे, आज वो साठ के करीब होंगे पूरे जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। और जो पत्थरबाजी की घटनाएँ होती थी किसी समय में, जो पैसा आता था आईएसआई से, हुर्रियत से, और बच्चों को बुखला के उनसे पत्थर बजाते थे, आज एनआईए ने उनको चोक कर दिया, हुर्रियत को जेल में डाल दिया, आज कोई पत्थरबाजी घटना नहीं। रेडिकलाइजेशन जो साउथ कश्मीर में होता था उसमें भी बहुत कमी आई। अगर आप देखें आज जो से पाँच छह साल पहले 200 से 250 आतंकवादी हर टाइम होते थे, मगर आज वो घट के 40 से 50 रह गए। वो लास्ट फ़ेज़ में है टेररिज्म, स्पेशली कश्मीर घाटी में, और इनकी लीडरशिप खत्म हो चुकी है लश्कर तोबा जैसे मोहम्मद हिजबुल मुजाहिदीन। तो ऐसे को देखते हुए पाकिस्तान बुखला गया, पाकिस्तान को लगा कि उनकी गेम तो खत्म होगी। अब उन्होंने इसलिए वो एरिया जो कि रजौरी पुंछ, जो कि पीर पंजाल के साउथ में है, जो 2001 के बाद बिल्कुल ही शांत था और बिल्कुल वहाँ टेररिज्म खत्म हो गया था कि जो गुज्जर पॉपुलेशन है वो बहुत ही ज्यादा लॉयलिस्ट है। मगर हुआ क्या कि 2020 के अंदर जब ये आपका पुलवामा हुआ और उसके बाद जैसे ही चीनी आए, स्पेशली गलवान के अंदर ईस्टर्न लद्दाख में तीन डिवीजन लेके, उस समय जो फोर्सेज वहाँ भेजी, तो क्योंकि ये इस इलाके में शांति आ गई थी तो यहाँ से थिन आउट कर दिया था ट्रुप्स को, यहाँ से भी निकाला था और वो ईस्टर्न लद्दाख भेजे थे। वो कहीं ना कहीं चीन को भी चुभ रहे थे, क्योंकि चीन को लग रहा है कि ये जिस प्रकार से तीन डिवीजन भारत लेके आ गया है कि भारत जो है एक प्रेशर डाल रहा है चीन पे, तो ये भी एक वजह हो सकती है कि अमेरिका चीन ने भी पाकिस्तान को उकसाया है। तो अभी पाकिस्तान ने ये जो पीर पंजाल के साउथ में रजौरी पुंछ का इलाका है उसको एक्टिवेट किया है, तो ये एक कॉज ऑफ कंसर्न है। मगर भारत की फौज तैयार है। अब सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज है कि ऐसा इस इलाके में क्या है कि इसको एक्टिवेट करने से क्या होगा, क्या इंसर्जेंसी दोबारा आ जाएगी। देखो, उस इलाके में सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि वो जंगली इलाका है, पहाड़ी है, फॉरेस्टेड है, विजिबिलिटी कम है, लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ है और वहाँ पर नेचुरल केव्स है और वो नेचुरल केव जो हैं वो जंगलों में आपको छुपाव देने के लिए बहुत अच्छी रहती है और एक जंगल से दूसरे जंगल में रास्ता है। तो उसको मद्देनजर रखते हुए अब पाकिस्तान ने क्या किया है, वो आतंकवादी जो अफगानिस्तान में लड़े थे और जो कि अमेरिकन हथियार जिनके पास हैं, जो 400 से 500 उन्होंने बिठा रखे थे, आज उनको वो पुशअप करने की ट्राई कर रहे हैं भारत में। उसमें से 25-30 के करीब आ भी गए, ऐसा सुनने में आया है, जो कि सुरनकोट इलाका, रजौरी पुंछ और के इलाके में है। और ऐसे में ये इसको एक्टिवेट करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर भारत की फौज बिल्कुल चौकन्नी है और मुझे लगता नहीं कि ज्यादा देर इनको लगेगा इनको खत्म करने की। मगर ये पाकिस्तान की सोची समझी साजिश है कि हम एक तो ये दिखाएं वर्ल्ड को कि अभी भी जो भारत का जम्मू कश्मीर शांत नहीं है। दूसरा, उसको अपनी प्रॉब्लम आ रही है कि पीओजेके में और गिलगित बाल्टिस्तान में जो लोग हैं वो सड़कों पे आ गए, उनको नजर आ रहा है भारत का जम्मू कश्मीर बहुत आगे चला गया। वो कह रहे हम भारत में मिलना चाहते हैं, भारत का हिस्सा है, और इसीलिए वहां पर भी आवाज आ रही है। तो उसको भी नकारा करने के लिए, क्योंकि दिखाने के लिए रजौरी पुंछ के अंदर तो टेररिज्म है, तो एक प्रकार से दो बातें हैं। एक तो चीन ने प्रेशर डाला है कि इस इलाके को एक्टिवेट करो और कहीं ट्रुप्स निकाला है भारत ईस्टर्न लद्दाख से और यहाँ भेजे, जिससे प्रेशर खत्म हो वहां। और दूसरा कहीं ना कहीं पूरे वर्ल्ड को दिखाना और अपनी पॉपुलेशन को दिखाना पीओजे के और गिलगित बाल्टिस्तान में कि भाई जो टेररिज्म अभी भी है, स्पेशली पुंछ रजौरी और थाना मंडी के इलाके में और, और सुरनकोट के में। तो मुझे लगता है ये इसकी एक प्रकार से स्ट्रेटेजी है, मगर इसको स्ट्रेटेजी को काउंटर करने के लिए भारत की फौज करनी, मुझे लगता है इसको काउंटर करने के लिए हमें अपनी स्टोरी स्ट्रेटेजी बदलनी पड़ेगी, क्योंकि ये इलाका पहाड़ी है, जंगली है।
जी।
अभी तक भारत की जो फौजें थी वो कश्मीर घाटी के अंदर बिल्टअप एरिया में थे और ऊपर जो पहाड़ी इलाका है वहां बर्फ पड़ जाती है, वहां से इन्फिल्ट्रेशन अब नहीं होती, यहाँ तो बारह महीने होती है। यहाँ पर जो सच्चाई है, अगर आप जंगल में मुठभेड़ होती है तो आपकी खुद की भी कैजुअलिटी होने के बहुत चांसेस हैं। दो बातें वहां जो कॉज ऑफ कंसर्न है कि वहां पर एक तो ये अभी गांव वगैरह में नहीं जाते क्योंकि वहां पर नेचुरल केव है, वहीं पर अपना सामान रखते हैं जिसको कैशेज बोलते हैं, जिसमें अपना हथियार भी, खाना पीना भी। मगर ये रक्की के लिए, इंटेलिजेंस के लिए ये इस्तेमाल करें गांव वाला। इसका मतलब ओजीडब्ल्यू अभी भी हुए हैं, जो अब हमारे लिए चिंता विषय, स्लीपर सेल ओजीडब्ल्यू, हमें उनका भी ये पहचानना पड़ेगा वो कौन है जो इनकी मदद करे, क्योंकि कोई भी देखो समुद्र के अंदर मछली जब तक नहीं रह सकती जब तक पानी नहीं, तो ये पानी है, ये ये ओजीडब्ल्यू और स्लीपर सेल, ये हमें अब पता लगाना पड़ेगा और इनको न्यूट्रलाइज करना पड़ेगा।
बिल्कुल।
तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरा, हमें अभी स्ट्रेटेजी चेंज करनी पड़ेगी। अब जिस प्रकार से हमने उड़ी के बाद सर्जिकल स्ट्राइक किया, पुलवामा के बाद बालाकोट किया, अब हमें टाइम आ गया कि इनकी जो लॉन्च पैड और जो ट्रेनिंग एरिया में जो यहाँ बिठा रखे हैं उनको ऊपर आप एक प्रकार से स्ट्राइक करें। और ये हमारे पास ताकत है आज की तारीख में, स्पेशली रफेल आने पे हमारे पास माइका मिसाइल और स्कैल्प मिसाइल है जो 600-700 किलोमीटर जा सकती है, वो भारत से ही। मुझे लगता है कि अभी आपको करना पड़ेगा, क्योंकि आप ऐसा नहीं कर सकते आपकी खुद की कैजुअलिटी हो, क्योंकि भारत के भी एक साल के अंदर कम से कम 18-20 से ज्यादा कैजुअलिटी हुई है पुंछ रजौरी के इलाके में, और जहां पर 4-5 के करीब अफसरों की भी हुई। तो मुझे लगता है ये स्ट्रेटेजी हमें चेंज करनी पड़ेगी।
21
अब चेंज करके हमें वहां अंदर बढ़ के घुस के मारना पड़ेगा।
हाँ।
और ये हमारे अंदर काबिलियत और क्षमता है। दूसरा, हमने सीज फायर कर रखा है, वो सीज फायर जो है पाकिस्तान को बहुत सूट करता है, क्योंकि पाकिस्तान के पास ना तो इतना पैसा है कि वो आरटी का अम्यूनिशन खरीद पाए, और दूसरा उसका जो वेस्टर्न बॉर्डर है खैबर पख्तूनख्वा, वहां पर बहुत बड़ी मिलिटेंसी और टेररिज्म चला है तहरीक तालिबान पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ, कि उसके रिलेशन बहुत खराब हो गए हैं क्योंकि डूरंड लाइन नहीं मानता। पश्तून जो है वो अफगानिस्तान का हिस्सा मानते हैं खैबर पख्तून में। तो ऐसे में अगर जरूरत पड़े तो हमें ये सीज फायर तोड़ना चाहिए और इनकी पोस्टों को बर्बाद करना चाहिए जो इसको एक प्रकार से जो इन्फिल्ट्रेशन है उनको मदद कर रही है। तो ये मुझे लगता है अभी चेंज करनी ही पड़ेगी स्ट्रेटेजी, क्योंकि करीब करीब दो तीन महीने के अंदर भी हमारी कैजुअलिटी जो हुई है वो आ, काफी हैं और वो कॉज ऑफ कंसर्न है। और मुझे लगता है जो हमारी देश की मिलिट्री है वो इसके लिए काबिल। देखो, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि जो अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी और की जो पॉलिसी है और डिफेंस मिनिस्टर की जो पॉलिसी है वो ये है कि आपको खुला हाथ है, फौज को खुला हाथ है, जैसी सिचुएशन देखे आप एक्शन ले सकते। तो ये कहना कि भाई क्या गवर्नमेंट ने कुछ कहा, नहीं, गवर्नमेंट ने आपको खुली छूट दे रखी है। अगर आपको महसूस होता है कि आपने ये एक्शन लेना है तो आप ले सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी बात है और मुझे लगता है कि अब समय आ गया है हमें प्रो एक्टिव स्ट्रेटेजी और पाकिस्तान के अंदर घुस के मारना पड़ेगा, क्योंकि आप बार बार इतनी कैजुअलिटी नहीं ले सकते। चौधरी साहब।
सिवाच साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं। मेरे सामने एक आंकड़ा है, पिछले 26 महीने में ये चौथी वारदात है और हमारे अब तक 21 जवान जो हैं वो सर्वोच्च बलिदान दे चुके हैं। 11 अक्टूबर 2021 को चमरेड़ इलाके में तलाशी अभियान चल रहा था, जवानों पर घात लगा करके हमला किया गया। जेसीओ समेत पांच उस समय सर्वोच्च वीरगति को प्राप्त हुए। इसके अलावा 20 अक्टूबर 2021 को भाटादूड़िया में तलाशी अभियान चल रहा था, छह जवान उस समय बलिदान हुए। डेढ़ महीने तक जम्मू पुंछ हाईवे को बंद करके फिर तलाशी अभियान चलाया गया। 20 अप्रैल 2023 यानी इसी साल जो भाटादूड़िया इलाका है वहां सैन्य वाहन पर ग्रेनेड से हमला किया गया और नतीजा ये कि गोलीबारी हुई और पांच जवान जो हैं हमारे शहीद हुए। और 21 दिसंबर 2023 यानी आज से एक दिन पहले, दो दिन पहले जो सावनी है वहां घात लगा करके हमला किया गया और हमारे पांच जवान जो हैं वो सर्वोच्च वीर गति को प्राप्त हुए। सिवाच सर, आपने बहुत अच्छी जानकारी दी है और क्या एहतियाती उपाय करने चाहिए, क्या रणनीति बनानी चाहिए, इसकी भी चर्चा आपने की है। आप जुड़े ocn network के लिए आपने इतना समय निकाला, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार चौधरी साहब, जय हिंद।
जय हिंद सर।